Hello and welcome to all of you. मेरा नाम है देव्यांश और आप देखना शुरू कर चुके हैं The learning land को। मैं यहाँ पर देश दुनिया की खबरों को एक आसान भाषा में आप तक पहुँचाता हूँ। तो चलिए आज का जो वीडियो है वो बेस्ड है किस तरीके से आ, आपका china में हमारे साथ जो इशूज़ चल रहे हैं, china के साथ हमारा जो डिस्प्यूट चल रहे हैं। तो मेरे मन में भी ये सवाल आता था कि नहीं, हम china के साथ जब इतने डिस्प्यूट चल रहे हैं तो क्यों ना ट्रेड को बंद कर दें। तो I am very sure कि आपके मन में भी ये डाउट्स आते होंगे कि अगर किसी कंट्रीज़ के साथ हमारे इतने डिस्प्यूट चल रहे हैं तो क्यों ना हम एक तरफ को हमारे ट्रेड्स बंद कर दें। तो कहीं ना कहीं उस कंट्री को भी एक मैसेज जाएगा कि अगर आप इस तरीके की चीज़ें करेंगे तो हम आपके साथ ये व्यापार को बंद कर देंगे। तो आज का वीडियो इसी पर बेस्ड है। तो अगर अभी तक आपने मेरे पुराने वीडियो को नहीं देखा है जहां पर मैंने Indian soldiers and Chinese soldiers के जो झड़प हुई है तवांग सेक्टर में, उस पर एक वीडियो बनाया है, तो आप जाइए और उस वीडियो को देखिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं उस वीडियो के लिंक को पिन कर देता हूं, तो आप इजीली उसको गो थ्रू कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, जैसे हमको आज पता चल रहा है कि बीते कुछ सालों में india और china के जो रिलेशन है वो लगातार बिगड़ते जा रहे हैं। हमने देखा कि पहले china ने पाकिस्तान में टेररिस्ट की भी रक्षा करी, फिर हमारे एम्स को भी china द्वारा हैक किया गया। Then India और china बॉर्डर में भी हमें china की तरफ से डिस्प्यूट्स देखने को मिला। तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि इतना सब अगर china कर रहा है तो क्यों ना हम china से ट्रेड को ही बंद कर दें, उससे व्यापार ही बंद कर दें। तो चलिए इसको शुरू करते हैं। जैसा कि अभी आपने कुछ ही समय पहले एक वीडियो देखा होगा, उस वीडियो में आपने देखा होगा कि आ, हमारे Indian Soldiers किस तरीके से Chinese सोल्जर्स को डंडे मार मार करके भगा रहे हैं। तो कहीं ना कहीं हमको ये लग रहा था कि ये तवांग सेक्टर का वही वीडियो है जहां पर 600 Chinese सोल्जर्स आए, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के पास Chinese सैनिक एंटर हो रहे थे, तो हमारी भारतीय सेना ने उसका किस तरीके से जवाब दिया, उनको लठ मार मार करके भगाया गया। तो कहीं ना कहीं हमें ऐसा लगता है कि यही हुआ होगा, बट मैं आपको बता दूं वो जो वीडियो वायरल हो रही थी वो वीडियो सत्य नहीं है। हमें जैसा कि समझ में आ रहा है कि अभी इस समय दिसंबर चल रहा है और दिसंबर मंथ में जो तवांग सेक्टर है वहाँ पर काफ़ी स्नोफॉल भी होता है, बर्फ़ भी गिरती है। और आप वीडियो में देख भी पाओगे कि उस पर कोई स्नोफॉल वहाँ पर आपको नहीं दिख रहा था, कोई बर्फ़ के एरियाज़ नहीं दिख रहे थे, वो एक सिंपल से एक पहाड़ी दिखाई दे रही थी। तो कहीं ना कहीं वो वीडियो पहले का है, बट इंडियन पब्लिक ने उसको इस तरीके से रिप्रेजेंट कर लिया कि ये वीडियो अभी तवांग वाले रीजन पर हुआ है, हमारी भारतीय सेना ने इस तरीके से Chinese सैनिकों को भगाया है। तो वो वीडियो कहीं ना कहीं हमारे भारतीयों के लिए एक प्रकार का सेटिस्फैक्ट्री वीडियो है, जहां पर हमको ये देखने को मिलता है कि अगर इनकेस china हमारे यहाँ पर एंटर होता है तो हम उसका किस तरीके से मुँह तोड़ जवाब दे सकते हैं। और मैं इंटरेस्टिंग फैक्ट आपको बता देता हूँ, वो जो वीडियो है जिसमें china के सैनिक हमारे india में एंटर हो रहे हैं, तो भारतीय सेना ने उनको उनको डंडे मार मार के भगाया। वो वीडियो ना कि केवल india में बल्कि पूरे ऑल ओवर वर्ल्ड में भी वायरल हुआ है। यूके में, यूएसए में, इवन ताइवान में भी वो वीडियो काफ़ी वायरल हुआ है। और इसके साथ ही साथ मैं आपको बता दूँ, जिस तरीके से हमारे india में लोग इस प्रकार की खुशियाँ मना रहे हैं, ताइवान में भी इसकी खुशियाँ काफ़ी ज़्यादा हैं। ताइवान के बारे में बता दूँ, ताइवान एक प्रकार का ऐसा कंट्री है जो कि china के पॉलिसीज़ के अंदर दबा हुआ है और जिस तरीके से china उस पर एक अपने प्रेशर को क्रिएट करके रखता है, तो कहीं ना कहीं अब वो ये सीधे मीडिया में आकर के कहते हैं कि अब कहीं ना कहीं china को एक ऐसा एनिमी मिला है जो उसको मुंह तोड़ जवाब देगा। तो इसी पर बेस्ड वीडियो है। तो इसमें ऐसा है, china अब india को बहुत ज़्यादा एक ख़राब इमेज बना चुका है india में। तो india में क्वेश्चन ऐसे रेस किए जा रहे हैं कि हम india एंड china से ट्रेड बंद क्यों नहीं कर देते हैं। जैसा कि आप यहाँ पर देख पाओगे कि दिल्ली के सीएम ने यह बात बोली है कि हम china के साथ ट्रेड बंद क्यों नहीं कर देते हैं। सीएम अरविंद केजरीवाल ने यह भी बोला है कि everything which is manufactured in in China वो सब हम ऑलमोस्ट india में भी बना सकते हैं, मैन्युफैक्चर कर सकते हैं। तो क्यों ना हम china से ट्रेड को बंद कर दें। जितनी भी चीज़ें china में मैन्युफैक्चर्ड होती हैं उन सभी चीज़ों को हम india में बनाना शुरू कर दें। तो अगर india china के साथ ट्रेड बंद कर देगा तो हम india में ज़्यादा मैन्युफैक्चरिंग कर पाएंगे, एम्प्लॉयमेंट के नए रास्ते खोल पाएंगे। तो CM Kejriwal ने यहाँ पर इस पर ट्वीट भी किया है कि हम चीन से अपना व्यापार बंद क्यों नहीं करते, क्योंकि मैं आपको बता दूं कि india का china के साथ जो ट्रेड डेफिसिट है उससे we know very well कि हम china से ज़्यादातर चीज़ें खरीदते हैं एज़ कंपैरिजन टू उसको बेचते कम हैं। ये जो डेफिसिट है तो वो पिछले फाइनेंशियल ईयर का है, इसमें 73 बिलियन तक इस पर हमारा ट्रेड हुआ है china के साथ। और इस साल 2022 में इस प्रकार के अंदाजे भी लगाए जा रहे हैं कि ये जो ट्रेड है वो china के साथ 75 बिलियन डॉलर तक भी चला जाएगा। तो आप में से बहुत से लोग ये सोच रहे होंगे कि गलवान वैली इंसिडेंट के बाद india china के साथ थोड़े से अपनी डिपेंडेंसी कम करना शुरू कर देगा, अपना जो व्यापार है वो china से थोड़ा कम करेगा। बट मैं आपको बता दूं ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था, बल्कि इस साल तो china के साथ हमारा जो ट्रेड है वो एक रिकॉर्ड ब्रेकिंग ट्रेड रहा है। तो कहीं ना कहीं china को भी ये समझ में आने लगा है कि वी एज ए इंडियंस जो कुछ भी हम लोग china Chinese जो कुछ भी कर लें, बट इंडियंस Chinese प्रोडक्ट को ख़रीदना बंद नहीं कर सकते हैं। china इस माइंडसेट से भी काम करता है। इंडियन को कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि हमारे china के साथ क्या कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, किस तरीके से ट्रेड हो रहा है, geopolitics में क्या वैल्यू है इन चीज़ों की। This is Chinese mindsets. And तो कहीं ना कहीं अब हमें समझ समझ में आ रहा है कि china के साथ जो हमारी ये बॉन्डिंग है वो कमज़ोर हो रही है और china के इस एजम्पशन ऑफ थ्योरी को हमें ब्रेक करना पड़ेगा।
क्योंकि china को प्रोस्पेक्टिव से अगर मैं बात करूँ तो आपको जानने को मिलेगा कि दुनिया भर में china के एक्सपोर्ट्स अब धीमे धीमे कम होते जा रहे हैं, बट india में इनके एक्सपोर्ट्स लगातार बढ़ते जा रहे हैं। तो क्या हम china के साथ कोई ट्रेड बंद कर सकते हैं? तो पहले आप ये समझिए कि इंटरनेशनल लेवल में कोई भी ऐसा लॉ एंड ऑर्डर नहीं है जो india को china के साथ ट्रेड बंद करने से रोक सके। और अभी कुछ भी समय पहले आपने देखा होगा कि पाकिस्तान ने भी india के साथ ट्रेड बंद कर दिया था, बट फ्रैंकली स्पीकिंग पाकिस्तान से भारत का ट्रेड बंद होने से india को उस पर कोई भी लॉस फेस नहीं करना पड़ा। बट मुझे पाकिस्तान का कुछ समझ में नहीं आता है, पाकिस्तान हमसे मेडिसिन आज भी परचेज़ करता है as comparison to other things, और चीज़ें नहीं लेते हैं बट मेडिसिन ज़रूर लेते हैं पाकिस्तान वाले। So here two questions are raising कि India china के साथ Trade ban लगा सकता है, ये लगा सकता है कि नहीं लगा सकता है? क्या किसी कंट्रीज़ ने आ, ऐसा पहले भी किया है? किसी कंट्री ने Trade ban लगाया है किसी कंट्री के ऊपर कि नहीं लगाया है? देखिए, china के साथ ट्रेड बंद करने का आ, और मैं आपको बता दूँ कि यूएसए के जो फॉर्मर प्रेसिडेंट रहे हैं डोनाल्ड जे ट्रंप, ट्रंप का वो बयान था जहाँ पर उन्होंने बोला था कि वो china के साथ ट्रेड बंद करने की बात बोला करते थे। ट्रंप ने ये बोला था कि मैं china के साथ डी कपलिंग करना चाहता हूँ। अब ये डी कपलिंग का मीन क्या होता है, इसको समझते हैं। डी कपलिंग मीन्स होता है रिड्यूस ट्रेड करना, ट्रेड को धीमे धीमे कम करते जाना। और इस डी कपलिंग की स्टार्ट करने वाले डोनाल्ड जे ट्रंप थे, जिन्होंने इन चीज़ों को china के कॉन्टेक्स्ट में स्टार्ट किया था। एक तो होता है कि सडन आप ट्रेड बंद कर दें कि china ने india के साथ रिलेशन ख़राब कर दिए और india ने रातों रात china के साथ ट्रेड बंद कर दिया। india ने ये बोल दिया कि अब हम कल से china के साथ एक्सपोर्ट या इंपोर्ट नहीं करेंगे। इससे देखिए होगा क्या, हमारा पूरा इकोनॉमिक सिस्टम एक बहुत बड़े क्राइसिस में आ जाएगा। हमारे ट्रेडर्स, हमारे बैंक्स, हमारे इन्वेस्टर्स सभी लोग एक बहुत बड़े लॉस पर आ जाएंगे। एंड वन मोर थिंग कि हंड्रेड मिलियन डॉलर का ट्रेड china india के साथ करता है। Hundred million dollar, it's not a little bit amount, ये बहुत बड़ा अमाउंट है। बल्कि यूएसए का ट्रेड china के साथ ओवर द ईयर हमको सेवन हंड्रेड बिलियन डॉलर के ऊपर भी देखने को मिला है। दैट्स वाई ट्रंप ये बात बोलते थे कि china के साथ हम डीकपलिंग स्टार्ट कर देंगे, धीरे धीरे china के साथ हम ट्रेड कम करते रहेंगे और एक टाइम के बाद हम china के साथ ट्रेड बिल्कुल बंद कर देंगे, ये बात ट्रंप बोला करते थे। हालांकि डोनाल्ड ट्रंप के जो बेटे हैं डोनाल्ड ट्रंप जूनियर, इन्होंने बोला है कि यूएसए को आज के समय में ट्रंप की इस पॉलिसी को अपनाना चाहिए और china के साथ डीकपलिंग करना चाहिए। और डोनाल्ड ट्रंप जूनियर ने ये भी बोला है कि इससे india हमारी इसमें हेल्प भी कर सकता है। भाई जो चीज़ें हमें china से मिल रही हैं वो हम india से स्टार्ट कर सकते हैं परचेज़ करना, तो हमें इसमें india हेल्प भी कर सकता है। तो यूएसए में दो तरह के थॉट्स हैं, पहला तो ट्रंप का कि china के साथ हम डीकपलिंग करना चाहिए, और दूसरा जो बाइडन का, जो ये कहते हैं कि हम china के साथ डीकपलिंग नहीं करेंगे। बाइडन ये मानते हैं कि china के ऊपर धीरे धीरे हम डिपेंडेंसी कम कर देंगे, लेकिन ट्रेड बंद नहीं करेंगे। धीमे धीमे व्यापार को कम कर देंगे, लेकिन हम ट्रेड बिल्कुल बंद नहीं कर सकते हैं। बाइडन ये बोलते हैं कि ट्रेड कंटिन्यूअस होना चाहिए। ट्रेड बंद होने से यूएसए को काफ़ी लॉस फेस करना पड़ेगा। और अगर Chinese प्रोस्पेक्टिव से मैं बात करूँ तो china ये चाहेगा कि बाइडन की ये विचारधारा यूएसए में हमेशा बनी रहे। और हमको ऐसा भी लग रहा है कि china इस बात को सोचकर क्या नर्वस नहीं होगा। china हर दूसरे महीने में इसके लिए अपने स्टेटमेंट को भी देता है, US can't decouple from China. And China का ये fear that is not limited in USA, बल्कि ये फियर, फियर इनका जापान तक भी है। जापान में जब इस बात पर चर्चा होती है कि जापान भी ये सोच रहा है कि अब हमको china के साथ डीकपल स्टार्ट कर देना चाहिए, तो इस पर china का स्टेटमेंट आया कि जापान अगर ऐसा करता है तो जापान को ही लॉस होगा, हमारा इसमें कोई भी लॉस नहीं है। तो ये बात हो गई दो मेजर क्वाड कंट्रीज़ की। यहाँ पर क्वाड कंट्रीज़ में ऑस्ट्रेलिया भी आ रहा है, बट मेजरली मैं तीन कंट्रीज़ पर ज़्यादा लैमलाइट डाल रहा हूँ, USA, India and Japan. USA and Japan का मैंने आपको बता दिया। अब बात आती है india की। india की अगर हम बात करते हैं तो india डीकपलिंग स्टार्ट कर सकता है, मगर Trade ban संभव नहीं है अभी के टाइम में। डीकपलिंग करने से हमको एक प्रॉपर स्ट्रेटजी कर चाहिए होगी। हम इस तरीके से भी ये नहीं कि हाँ हमारे माइंड में आया हम कल से china से डीकपलिंग स्टार्ट कर देंगे, वो नहीं संभव हो पाएगा। माई क्वेश्चन इज़ एवरीवन, आप मुझे बताओ कि कितने इंडियंस china में जा कर के पैसे को कमाते हैं, और वो पैसा रेमिटेंस यानी china द्वारा भेजा गया पैसा वो हमारे पास आता है या नहीं आता है। तो china हमारे लिए इतना इम्पोर्टेंट कंट्री नहीं है। जिस तरीके से india, इंडियंस ज़्यादातर यूएसए में, यूके में, यूएई में जाते हैं, तो हम china को एक्सपोर्ट भी नहीं करते हैं इतना, और ना ही china में china से हमारा इतना रेमिटेंस आ रहा है। बस china से हम इंपोर्ट ज़्यादा चीज़ें करते हैं, लाइक इंपोर्ट के तौर पर इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट हम इंपोर्ट करते हैं, मशीनरी उठा लो आप, ठीक है, ऑर्गेनिक केमिकल्स ले लो आप। तो अगर आप हमने एक प्रॉपर स्ट्रेटजी बनाकर china से डीकपलिंग नहीं करी तो सबसे ज़्यादा जो मार पड़ेगी ना वो india के बिजनेसमैन्स को पड़ेगी। आप इसको ऐसे समझो, आज के समय में china जो स्मार्टफोन्स, china के जो स्मार्टफोन्स हैं लाइक फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ की रेंज तक आ जाते हैं। स्मार्टफोन की बात कर रहा हूँ, छोटा सा एग्जाम्पल है। तो वो india में बहुत से लोगों के पास आपको मिलेंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं भारत में बहुत सारे लोगों का सपना है कि एंड्रॉयड फ़ोन रखा जाए, और ये सपना china की वजह से india में पूरा हो पाया है। हमें इस बात को एक्सेप्ट करना होगा। इस प्राइस रेंज में इतने फीचर्स के फ़ोन्स अभी तक किसी और कंपनी या किसी और कंट्री ने अवेलेबल नहीं कराए हैं। और अगर आप india में देखो ना, तो हमको मेड इन ब्रांड को प्रोड्यूस अभी हम इतने जल्दी नहीं कर पाएंगे। क्या मेड इन india कोई प्रोडक्ट बना लें और उस प्रोडक्ट को मेड इन india बना करके लॉन्च कर दें, तो इतना जल्दी संभव नहीं हो पाएगा। बल्कि india में आने वाले सालों में सेमी कंडक्टर्स, मोबाइल फ़ोन और ये सब चीज़ें आपको मेड इन india भी देखने को मिलेंगी। लेट्स होप कि आज से अप्रॉक्स तीन से चार साल बाद आपको इंडियन मोबाइल, ठीक है, ये सारी चीज़ें आपको एक मेड इन india प्रोडक्ट के तौर पर भी देखने को मिलेंगे, बट अभी नहीं मिलेंगे। और अब बात आती है एयर कंडीशनर्स की। तो भारत में लगभग आपको ये पता है कि साल में लगभग नौ महीने तक गर्मी पड़ती है। विदाउट एसी हम लोग काम नहीं कर पाते और india में most of the AC made in China आते हैं, ठीक है। तो अगर मैं मान लेता हूँ कि मैं एक छोटा सा एग्जांपल लेता हूँ कि मैं Chinese एसी को बैन कर देता हूँ, तो हमारे india में एसी की जो शॉर्टेज है वो आने आने लगेगी। तो हम सब में सबसे ज़्यादा जो इस सब में सबसे ज़्यादा सफ़र जो करेगा वो india का बिजनेसमैन करेगा, क्योंकि इंटरनेशनल ट्रेड में ऐसा होता है ना कि बहुत सारे बिजनेसमैन अपना पेमेंट पहले देते हैं और within a four month five month उनको अपना गुड्स मिलता है। तो इस तरीके से इंटरनेशनल लेवल में व्यापार होता है। तो कल को अगर हमारे मन में ये ख्याल आया कि नहीं चलो आज हम china के साथ ट्रेड बंद कर देते हैं, तो देखिए पेमेंट तो बिजनेसमैन की पहले ही जा चुकी है। तो अब अगर हम उस पर बंद कर देते हैं ट्रेड, तो उनके पास एक एडवांस पेमेंट चला जाएगा जिसका हमको कोई भी पैसा रिफंड नहीं मिलेगा। तो इसकी मार हमारे बिजनेसमैन को देखने को मिलेगी, ठीक है। और सडनली अगर हमने ट्रेड बंद कर दिया तो china के पास ये सब चीज़ें अवेलेबल हो जाएंगी, वो हमारे india के लिए बहुत बड़ा एक लॉस सेक्टर हो जाएगा। तो कहीं ना कहीं हमें ये समझना है, इट्स अ लॉन्ग प्रोसेस और it will take a time, समय लगेगा उन चीज़ों में। तो ये रहा आपका आज का वीडियो। तो अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए एंड शेयर ज़रूर करिए। धन्यवाद।